Hello friends, welcome back to my channel gardening at ease. तो फ्रेंड्स ये देखिए दो पॉट्स मेरे पास रखे हैं। ये है Amaryllis Lily के। Amaryllis Lily जो ये बल्बस प्लांट होता है, इसमें ये देखिए ये वाला नॉर्मल रेड कलर के फ्लावर वाला प्ला, प्लांट है और ये मेरा काफ़ी पुराना लगा हुआ है, कम से कम वन ईयर पुराना ये हमारा पॉट है। और ये मेरा न्यू है जो मैंने पिछले सीज़न में फेबररी में लगाया था। और ये इसमें जो है वाइट एंड पीच कलर के डबल पेटल फ्लावर्स आते हैं। तो ये मेरा न्यू प्लांट आप देख सकते हैं, एक ही बल्ब मैं लेकर आई थी और एक बल्ब से अभी दो नए बल्ब निकल कर आ रहे हैं। ये बल्बस प्लांट होता है, बहुत बड़ा एक प्याज की शेप में बड़ा, जैसे बड़ा प्याज होता है उसकी शेप में एक बल्ब होता है, उसको लगाया जाता है। तो इससे जो है और नए बल्ब इसके नीचे मल्टीप्लाई होते रहते हैं। तो इस तरह से जैसे एक और दो और निकल रहे हैं हमारे। तो आप देखिए इनमें जो है बिल्कुल लीव्स नहीं है। इनको लीव्स को मैंने अभी कुछ दिन पहले ही कट कर दिया था। क्यों इस, क्यों कट किया मैंने? क्योंकि देखिए बरसात के सीज़न में ग्रोइंग पीरियड होता है हर प्लांट का, तो ये भी एक हमारा प्लांट जो है ये फ्लावरिंग तो नहीं करता है हमारी बरसात में, लेकिन ये फरवरी में फ्लावरिंग करता है। फरवरी में फ्लावरिंग करने के लिए हम इसको कैसे तैयार करते हैं, आज इस पे हम बात करेंगे। देखिए मैंने कोई भी लीव्स इसके ऊपर नहीं छोड़ी है, हर बल्ब के ऊपर जो भी लीव्स निकलती हैं उनको मैंने कट कर दिया है। इसका कारण ये है कि इस प्लांट को एनर्जी को अपने बल्ब में सेव रखने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा इसकी लीव्स को कट करना पड़ेगा। तो जितनी ज़्यादा लीव्स इसके ऊपर रहेंगी तो बल्ब की सारी एनर्जी जो है प्लांट जो है उसको आ, सेव करने के लिए, उसको ग्रीन बनाए रखने के लिए, उसको फूड प्रदान करने के लिए बल्ब उस अपनी एनर्जी उसको देता रहेगा। तो आ, इसकी सारी एनर्जी फ्लावरिंग के लिए हमने इकट्ठा करनी है और बल्ब बल्ब जो है इसमें जो है अपनी सारी एनर्जी स्टोर करके रखता है और अगर लीव्स इस पे रहेंगी तो सारी एनर्जी उसकी वेस्ट हो जाएगी। तो इसलिए हमने इसकी लीव्स को सारा, सभी लीव्स को कट कर देना है। ऊपर ऊपर से देखिए मैंने सभी लीव्स को कट कर दिया है, आपको दिखाई दे रहा होगा। तो ये मैंने सब कट लीव्स को कट कर दिए ताकि हमारे बल्ब जो है हमारी एनर्जी को आ, हमारी एनर्जी नहीं सॉरी प्लांट अपनी एनर्जी को स्टोर करके रखे ताकि आने वाले टाइम में जो है अच्छी फ्लावरिंग दे सके। और ये इतना देखिए दो बल्ब मैंने इसमें लगाए थे, एक और दो, ये दो बड़े बड़े बल्ब आपको दिखाई दे रहे होंगे। बाकी सब छोटे छोटे बल्ब इसमें मल्टीप्लाई हुए हैं। ये देखिए इतने सारे बल्ब इसमें निकल रहे हैं। तो इस प्लांट में हम जो है गुड़ाई तो कर नहीं सकते हैं बल्ब की जो है इस, क्योंकि इसमें नीचे बल्ब को जो है डैमेज होने का ख़तरा रहता है। तो हल्की हल्की जो है हम इसको छोटी खुरपी ही लेंगे। देखिए ये बिल्कुल वीडर निकालने वाला जो होता है इसको ही हम लेंगे। इसी से हम हल्की हल्की ऊपर से इसकी इस तरह से सॉइल को ऊपर से थोड़ा थोड़ा ढीला करेंगे। बिल्कुल नीचे तक गहराई तक आपने इसको नहीं डालना है, क्योंकि नीचे बल्ब होते हैं जो डिवाइड हो रहे, मल्टीप्लाई हो रहे होते हैं, वो बल्ब हमारे डैमेज हो जाएंगे इसी तरह से। तो इस तरह से हमने इसको बिल्कुल हल्का हल्का जहाँ से बल्ब नहीं है उनके बीच बीच में से आपने हल्का हल्का इसको गुड़ाई करनी है थोड़ी थोड़ी, ताकि इसकी रूट्स को हवा भी मिले और आप इसमें हल्का हल्का आप इसकी सॉइल को थोड़ा सा निकाल लीजिए। निकालने के बाद आप इसमें जो भी फर्टिलाइज़र डालना चाहते हैं, वर्मी कंपोस्ट, गोबर की खाद और बल्बस प्लांट है तो इसमें जो है बोन मिल सबसे बेस्ट रहती है। देखिए नीचे से रूट्स दिखाई दे रही हैं, किस तरह से इसकी रूट्स बल्ब की निकल कर आ रही हैं। तो इसीलिए ज़्यादा देखिए थोड़ी सी डैमेज भी हो गई, तो इसीलिए जो है इसको गुड़ाई नहीं की जाती ज़्यादा, क्योंकि इसमें जो है बल्ब नीचे मल्टीप्लाई होते हैं और रूट्स इसकी फैली होती हैं इधर उधर, इसलिए इसको हम ज़्यादा गुड़ाई नहीं करते हैं। हल्की हल्की हमने इसकी गुड़ाई कर दी है। और इसमें जो है बोन मिल सबसे बेस्ट फर्टिलाइज़र है बल्बस प्लांट के लिए, क्योंकि बोन मिल में कैल्शियम और बल्ब को स्ट्रॉन्ग बनाए रखने के लिए काफ़ी मैक्रो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जो कि हमारे बल्ब को, प्लांट के बल्ब को अच्छा स्ट्रॉन्ग बनाते हैं आने वाले टाइम के लिए, फ्लावरिंग के लिए। तो ये देखिए इसमें मैं जो है ये मेरा नया प्लांट है। देखिए इसकी सॉइल को मैं अभी डिस्टर्ब नहीं करूँगी, क्योंकि मैंने इसको एक पॉट से दूसरे पॉट में, इसमें नए पॉट में ट्रांसफ़र किया है, क्योंकि वो वाला पॉट मेरा बहुत छोटा था, उसमें मल्टीप्लाई बल्ब होते थे, उसमें स्पेस कम था और पॉट भी थोड़ा टूटा हुआ था, इसलिए मैंने इसको इस पॉट में अभी दस दिन पहले ही ट्रांसफ़र किया है। तो इसको मैं ज़्यादा नहीं हिलाऊँगी। इसमें मैंने सारा फर्टिलाइज़र उस टाइम रिपॉट करते हुए टाइम दिया था, किचन वेस्ट कंपोस्ट और बॉन मिल मैंने इसमें डाला था, क्योंकि मुझे है कि इसमें काफ़ी टाइम से मैंने फर्टिलाइज़र नहीं दिया था फ्लावरिंग के बाद, तो बरसात में मैंने इसको फर्टिलाइज़ किया। तो ये देखिए इस पॉट में मैंने कोई फर्टिलाइज़र नहीं दिए जब से इसमें फ्लावर आकर गए हैं। तो अब मैं इसमें थोड़ा सा ये किचन वेस्ट कंपोस्ट है, किचन वेस्ट कंपोस्ट में इसमें इस तरह से डाल दूँगी, इस तरह से हम इसमें डाल देंगे। और इसके बाद जो है एक मैंने ये लिया है बोन मिल, बोन मिल के दो चम्मच हैं, दो चम्मच जो है हम इसमें डाल देंगे चारों तरफ और इसकी सॉइल में हम मिक्स कर देंगे। तो बोन मिल जो है इस प्लांट के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। आपने इसमें बोन मिल डालना है, वर्मी कंपोस्ट डालना है, गोबर की खाद डालनी है और डीएपी भी आप डाल सकते हैं दो चार दाने, क्योंकि अभी हमें लीव्स इसमें ज़्यादा नहीं चाहिए, तो इसलिए हम लीव लीव्स के लिए कोई इसमें फर्टिलाइज़र नहीं डालेंगे। अभी सिर्फ हम बल्ब्स को स्ट्रॉन्ग बनाए रखने के लिए हमने इसमें फर्टिलाइज़र डाला है। तो इस तरह से फर्टिलाइज़र इसमें डाल देंगे। अभी सॉइल इसकी गीली है और वाटरिंग की बात करें तो ज़्यादा पानी भी इसमें प्लांट में नहीं देना है आपने, बहुत कम पानी देना है। जब इसकी सॉइल बिल्कुल सूखी आपको नज़र आए तभी आपने इसमें वाटरिंग करनी है। बल्बस प्लांट है हमारा, तो इसमें जो है ज़्यादा वाटरिंग करेंगे तो हमारा बल्ब जो है इसके गल जाएँगे, गल जाएँगे, सड़ जाएँगे और हमारा प्लांट जो है ख़त्म हो जाएगा। तो इसलिए कम वाटरिंग करनी है इसमें। अभी अगर आपका प्लांट बारिश में पड़ा है तो इसको बारिश से भी बचाना है, क्योंकि ज़्यादा बारिश पड़ने की वजह से प्लांट हमारा गल सकता है, इसके बल्ब गल सकते हैं अगर पानी इसमें ज़्यादा स्टोर हो जाएगा। तो इसलिए हमने इसको उससे बारिश से भी बचाना है और ख़ुद भी आपने इसमें वाटरिंग कम करनी है ताकि प्लांट जो है हमारा सेव रहे और आने वाले टाइम में अच्छी फ्लावरिंग करे। तो इस तरह से अच्छी फ्लावरिंग लेने के लिए आपने प्लांट के ऊपर कम से कम लीव्स को रखना है और बल्ब को अपनी एनर्जी को स्टोर होने देना है।
ताकि बल्ब अपनी सारी एनर्जी सेव रखे और आने वाले टाइम में अच्छी फ्लावरिंग आपको दे सके। इसी तरह से आपने इस प्लांट की केयर करनी है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा रेन Amaryllis Lily का प्लांट, जिसके ऊपर मैंने आपको बताया कि कैसे आपने केयर करनी है। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।